Hello everyone, myself Sahiba Khan, welcome to sahebamedicsleducation। तो हमा-, हमारा टॉपिक था culturemethod. Culturemethod हमने देख लिए थे, हमारी स्ट्रीकिंग, स्ट्रोकिंग, स्टैबिंग, ठीक है, ये सभी जो हमारी culturemethod थी हमने उसको पढ़ लिया था। अब हमारी Anaerobic culturemethod बची हुई थी तो हम उसको डिस्क्राइब कर लेते हैं कि जनरली जो बेसिकली Anaerobic culturemethod होती है वो होती क्या है, है ना। तो एनारोबिकली culturemethod होती है उसको हम क्यों परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो ऐसे बैक्टीरिया जो कि एनारोबिक मतलब क्या होता है, Anaerobic culturemethod यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जिनको ग्रोथ करने के लिए ऑक्सीजन की एब्सेंस की रिक्वायरमेंट होती है उसे हम बोलते हैं एनारोबिक बैक्टीरिया, ठीक है। यानी कि वह बैक्टीरिया जो कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में ग्रोथ करते हैं, ठीक है। तो ये जो बैक्टीरियाज होते हैं इनको ग्रोथ करने के लिए ऑक्सीजन की एब्सेंस की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो ये जो बैक्टीरिया हैं वो ओनली ऑक्सीजन की एब्सेंस में ही ग्रो करेंगे। इस कं-, इस कंडीशन को हम एनारोबिक कंडीशन या फिर Anaerobiosis भी बोलते हैं, ठीक है। ये इस कंडीशन में हमारे जो वेरियस टाइप की मेथड होती है वो परफॉर्म की जाती है। फर्स्ट में इसमें आएगा हमारा प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम, वैक्यूम का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। अ, और उसके बाद, अ, displacement of oxygen by displacement and composition of oxygen, gas pack system by reducing agent और एनारोबिक चेम्बर, ठीक है। इन सभी मेथड के थ्रू क्या करना होता है, हमें एनारोबिक कंडीशन, अ, जो होती है वो क्रिएट करनी होती है जिससे जो बैक्टीरिया है वो ऑक्सीजन की एब्सेंस में भी ग्रो कर सके, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम ये सारी जो मेथड होती है वो होती क्या क्या, ठीक है। तो, अ, सब फर्स्ट मेथड है, मेथड है हमारी प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम, यानी कि वैक्यूम का प्रोडक्शन करना। वैक्यूम प्रोडक्शन मीन्स होता है, है कि हम एक वैक्यूम पंप की हेल्प से ऑक्सीजन को रिमूव करते हैं। प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम मीन्स क्या कि वैक्यूम पंप की हेल्प से हम ऑक्सीजन को रिमूव करते हैं एंड हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन को इंट्रोड्यूस करते हैं। यानी कि आपके पास एक वैक्यूम पंप है, उसकी हेल्प से आपको क्या करना है, तो हम वैक्यूम पंप से ऑक्सीजन को रिमूव कर देंगे, then oxygen और नाइट्रोजन को इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम इसमें, अ, अम, इसका नेक्स्ट पॉइंट पर हम चलते हैं। तो ये क्या कह रहा है, cultivation, cultivation of vacuum was attempt by inoculating culture in a vacuum desiccator but it proved to be unsatisfactory. This method is not in use now, ठीक है। तो यहाँ मेथड अब इतनी यूज़ नहीं होती क्योंकि इसमें जो ऑक्सीजन है वह कम्प्लीटली रिमूव नहीं होती, यानी कि प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम जो मेथड है ये अब यूज़ होने वाली मेथड नहीं है, ये यूज़ नहीं होती। क्यों यूज़ नहीं होती? क्योंकि इसमें जो हमारी ऑक्सीजन होती है वो ऑक्सीजन कम्प्लीटली रिमूव्ड नहीं होती, ठीक है। इसलिए प्रोडक्शन ऑफ वैक्यूम जो मेथड होती है इसमें एनारोबिकली कंडीशन क्रिएट नहीं होगी, तो हम इस मेथड को यूज़ नहीं करते, ठीक है। तो ये मेथड जो होती है वो यूज़ नहीं की जाती है।
अब नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं इसका क्या कहता है, displacement of oxygen. Displacement of oxygen का मतलब होता है ऑक्सीजन को बाहर निकालना। डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या कर रहे हैं हम, डिस्प्लेसमेंट का मतलब हो रहा है कि हम वहाँ से ऑक्सीजन को रिमूव कर रहे हैं, ठीक है। Displacement of oxygen by in inert gases like a hydrogen, nitrogen, carbon dioxide और helium. Sometimes employed oxygen can never removed, oxygen can never removed completely by this method. मतलब ये जो डिस्प्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन होता है इसका मीन्स क्या होता है, ऑक्सीजन को बाहर निकालना होता है, ठीक है। तो बाय इनर्ट गैसेस, ठीक है, ऑक्सीजन को हटाकर हटा के क्या करते हैं, नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड को रखेंगे, ठीक है। It means oxygen displacement of oxygen हो रहा है। क्या कर रहे हैं हम, ऑक्सीजन को हटा करके नाइट्रोजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड को हम रखते हैं, उस कंडीशन को हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट ऑफ ऑक्सीजन। इसमें भी ऑक्सीजन जो होती है वो कम्प्लीटली रिमूव्ड नहीं होती, ठीक है। यही बता रहे हैं कि इसमें जो आपकी ऑक्सीजन है वो कम्प्लीटली रिमूव्ड नहीं हो रही है, ठीक है। इस कंडीशन में भी इस इसलिए यह मेथड जो होती है ये भी ज़्यादा यूज़ नहीं की जाती। इस मेथड को भी क्या करेंगे हम, ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। अगर ऑक्सीजन कम्प्लीटली रिमूव होगी, अगर ऑक्सीजन कम्प्लीटली रिमूव होगी तो बैक्टीरिया कम्प्लीटली ग्रो कर पाएगा, क्योंकि अगर बैक्टीरिया को ग्रोथ करने के लिए प्रॉपर या सफिशेंट अमाउंट में ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं है या सफिशेंट अमाउंट में ऑक्सीजन एब्सेंट नहीं होती है, नहीं होती, क्योंकि उन, उन क्योंकि उनको उनके हिसाब से इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा। तो जब बैक्टीरिया को उनके हिसाब से इन्वायरमेंट नहीं मिलेगा तो बैक्टीरिया क्या करेगा, उसके अंदर ग्रो नहीं कर पाएगा। यानी कि आपको बैक्टीरिया को ग्रो करने के लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो बैक्टीरिया को ग्रो कराने के लिए इसमें आपको ऑक्सीजन की एब्सेंस की रिक्वायरमेंट है। जब तक उसमें ऑक्सीजन एब्सेंस नहीं होगी बैक्टीरिया वहाँ ग्रो नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा by displacement and combustion of oxygen, ठीक है। अब इस कंडीशन में हम क्या करते हैं तो देखते हैं anaerobic anaerobiosis obtain by Mackintosh and Fields, Mackintosh and Fields anaerobic jar, the most reliable and widely used method, most reliable and widely used method, ठीक है। ऐसा एनारोबिक जार यूज़ करते हैं हम जिसमें कि एनारोबिक कंडीशन क्रिएट हो, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन को रिमूव करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम जो जार यूज़ करते हैं उसे एनारोबिक जार या मैकिंटोश फील्ड्स जार भी कहते हैं। एनारोबिक जार या मैकिंटोश फील्ड्स जार भी हम कहते हैं। इसमें क्या करते हैं हम, एनारोबिक कंडीशन को क्रिएट करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं हम इसका प्रोसीजर। तो इसका प्रोसीजर क्या कह रहा है, तो हम देखते हैं इसका प्रोसीजर।
McIntosh and Fields anaerobic jar consist of stout and glass or metal jar with a metal lid which can be clamped tight with a screw. The lid fit and fit and with two tubes. ठीक है, two tubes with tap, one acting as inlet for introduction, um, of gases and other as a as the outlet. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, यह एक एनारोबिक जार होता है जिसमें Mackintosh and Fields anaerobic jar भी कहते हैं। क्या होता है, यह एक एनारोबिक जार होता है जिसे हम मैकिंटोश एंड फील्ड्स जार भी कहते हैं। इसमें एक लीड लगी होती है। ठीक है, क्या होता है, लाइक हमारा प्रेशर कुकर की तरह ही यह होता है। ठीक है, इसमें क्या लगी होती है, हमारे एक लीड लगी हुई होती है। ठीक है, लीड जैसे कि हमारा सेम प्रेशर कुकर होता है, उसमें जैसी लीड होती है वैसे ही इसमें भी रबड़ की लीड लगी होती है। ठीक है, ताकि उसके अंदर का प्रेशर जो है वो मेंटेन रहे और, और बाहर लीकेज नहीं हो। उसमें जैसे जैसे उसमें लीड लगी होती है वैसे ही इसमें लीड लगी रहेगी जो कि रबर की बनी होती है। और जैसे प्रेशर कुकर में वो गैस को सेम अंदर की ओर प्रोड्यूस करके रखती है, वैसे ही इसके अंदर का जो एटमॉस्फेयर होता है सेम वैसे ही बना रहता है। ठीक है, यानी कि अंदर की गैस गैस जो होती है वो बाहर की ओर प्रोड्यूस नहीं होती। इसमें दो ट्यूब्स लगी होती हैं। दो ट्यूब से कौन सी होती है, इसमें एक आउटलेट होता है, ठीक है, और एक इनलेट होता है। ठीक है, यहाँ पर दो ट्यूब्स लगी होती हैं जिसमें एक आउटलेट होता है और एक इनलेट होता है। इसी के पास एक इलेक्ट्रिकल टर्मिनल्स भी होता है। ठीक है, इसी के पास क्या होता है, एक इलेक्ट्रिकल टर्मिनल्स भी लगा होता है। प्रेशर गेज इंडिकेट हाँ इंडिकेट करती है प्रेशर को, यानी कि इसके अंदर जो प्रेशर गेज है वो लगी होती है जो कि प्रेशर को क्या करेगी, इंडिकेट करेगी। ठीक है, तो प्रेशर को मैं और ये जो इसके अंदर जो लीड हो लीड लगे होते हैं जो कैटालाइसिड की तरह वर्क करते हैं। ठीक है, तो लीड जो होता है एज अ कैटालाइसिड की तरह वर्क करता है, इसमें भी प्रेशर को मेंटेन करके रखा जाता है। इसमें स्क्रू स्क्रू के थ्रू एयर को जो होती है वो टाइट करते हैं। मतलब ये जो Anaerobic कंटेनर होता है यहाँ पर क्या लगा होता है, स्क्रू लगा होता है जिसके थ्रू हमें ये जो कंटेनर होता है उसको टाइट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है, हम इस पर देख लेते हैं। The lid also contain two terminal. तो ये जो लीड होता है ये क्या कंटेन करता है, तो इसमें टू टर्मिनल्स प्रेजेंट होते हैं। Can be connected to electrical supply, ये कनेक्ट होते हैं और क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को सप्लाई करते हैं। एक catalysed alumina alumina plate pellets coated with palladium. ठीक है, तो इसमें जो एल्यूमिनियम होता है वो प्लेटेड के थ्रू कोटेड होता है जिसे हम पैलेडियम कहते हैं। Is suspended is suspended under the lid by stout wire Which which are connected with the terminals to heat the catalyst for is activity. ठीक है, तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिकल टर्मिनल्स लगे होते हैं वो क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिकल सप्लाई से कनेक्टेड होते हैं, जो कि क्या कहते हैं, यह कैटालाइसेट कोटेड होते हैं जिसमें एल्यूमिनियम पैलेट एंड पैलेडियम से तथा इसके अंदर एक्टिविटी को मेंटेन करने के लिए कैटालाइसेट लगा होता है जो कि लीड से कनेक्ट होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट पर हम चलते हैं। क्या कहता है, culture plate inoculated with specimen are placed inside the anaerobic jar with an indicator, the lid is clamped tight. ठीक है, तो क्या करते हैं हम कल्चर प्लेट कल, कल्चर मीडिया को इसके अंदर प्लेस्ड कर दें, यानी कि जो आपका ये जार है इसके अंदर आप कल्चर मीडिया या कल्चर प्लेट को हम प्लेस्ड करेंगे। ठीक है, प्ले उसके बाद क्या करते हैं, ये जो लीड होता है इसको हम स्क्रू की हेल्प से टाइटली क्लोज कर देते हैं ताकि आउटर जो ऑक्सीजन हो वो इसके अंदर इंटर ना कर पाए। ठीक है, बाहरी ऑक्सीजन इसके अंदर इंटर ना कर पाए, यानी कि क्या हो, Anaerobic कंडीशन क्रिएट हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट है, the outlet tube is connected to a vacuum. जो आउटर आउटलेट ट्यूब होती है वो कनेक्ट किससे होती है, तो वो कनेक्ट होती है हमारे वैक्यूम पंप से। Inlet tube is closed, outlet tube vacuum pump से कनेक्टेड होती है। ठीक है, और जो इनलेट ट्यूब होती है वो क्या होती है, क्लोज्ड होती है। The outlet tube is then closed and hydrogen gases, outlet tube closed होती है किससे, हाइड्रोजन गैसेस से। Is pass through inlet tube, जो कि पास होती है इनलेट ट्यूब से टिल रिड्यूस्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये, ये क्या करती है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को रिड्यूस करती है। Is brought to normal atmospheric pressure seven sixty M M H G is moni is monitored on the vacuum gauge as a zero. ठीक है, तो इसमें जो आउटलेट ट्यूब होती है वो वैक्यूम पंप से कनेक्ट होती है। ठीक है, आउटलेट ट्यूब क्या हो रही, वैक्यूम पंप से कनेक्ट हो गई और वह क्लोज्ड होती है वैक्यूम पंप से, जो कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन को रिमूव कर रहा है। और जो आउटलेट ट्यूब होती है वो क्लोज्ड होती है तो हाइड्रोजन गैस गैस इनलेट के द्वारा पास्ड होती है। यानी कि जब आउटलेट ट्यूब कनेक्ट होती है वैक्यूम पंप से तो इनलेट ट्यूब भी क्लोज्ड होती है। जब आउटलेट ट्यूब क्लोज्ड होती है हाइड्रोजन गैस और हाइड्रोजन गैस पास होगी तो इनलेट ट्यूब के द्वारा, जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को रिड्यूस करेगी। ठीक है, is brought to normal atmospheric pressure. Normal atmospheric pressure कितना होता है, सात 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 सौ साठ एम एम एच जी। ठीक है, पर सेट होता है। Then यह अंदर आ, अंदर से बताता है कि कितना प्रेशर हो गया, यानी कि अंदर के प्रेशर को इंडिकेट करके बताता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा electrical terminal. Electrical terminal are situated on to heat the catalyst and if from temperature catalyst is used heating is not required then के the catalyst help to combine hydrogen and residual oxygen to form water. ठीक है, तो ये क्या कह रहा है, तो इलेक्ट्रिकल जो टर्मिनल होते हैं उन इलेक्ट्रिकल टर्मिनल को ऑन करेंगे और जब हम रूम टेम्परेचर पर कैटालाइसेट का यूज़ करेंगे तो हमें रूम टेम्परेचर जो होता है उस रूम टेम्परेचर पर क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होगी, ठीक है। तो इलेक्ट जो रूम टेम्परेचर होता है, रूम टेम्परेचर हमारा कैटल पर कैटालाइसेट यूज़ नहीं करेंगे तो हमें हीटिंग की रिक्वायरमेंट होगी होगी। तो इलेक्ट्रिकल टर्मिनल ऑन करेंगे तो कैटालाइसेट को हीट करने के लिए जो हमारा वाटर है उसमें ऑक्सीजन को रिड्यूस करेंगे, हाइड्रोजन को कंबाइन, जिससे कि हाइड्रोजन गैस उसमें क्या हो सके, कंबाइन हो सके। ने, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, reduced methylene blue is generally used, um, generally used as, as indicator for anaerobiosis in the jar, ठीक है। यानी कि जो हम मिथाइलिन ब्लू इसके अंदर क्या कर रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो क्या करेगा, Anaerobiosis कंडीशन क्रिएट करेगा, यानी कि ऑक्सीजन की एब्सेंस को क्रिएट करेगा। It remain colourless anaerobic condition but turn blue on exposure to oxygen, यानी कि ये जो जार है इस जार के अंदर एक इंडिकेटर लगा होता है जो कि हमें यहाँ बताता है कि अंदर Anaerobic कंडीशन क्रिएट हुई है या नहीं हुई है। अगर Anaerobic कंडीशन है तो इट रिमेन्स Anaerobic कंडीशन, ठीक है। अगर, अ, अगर अंदर Anaerobic कंडीशन हुई है तो वहाँ कलरलेस होगा और अगर ऑक्सीजन का एक्सपोजर हो रहा हो तो उसका कलर ब्लू हो जाएगा, ताकि हमें यह पता चले कि अंदर Anaerobic कंडीशन हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। आगे हम चलते हैं। ये हमारा आ, क्या है, हमारा वो क्लोज्ड कंटेनर है। इस क्लोज्ड कंटेनर में क्या क्या लगा होता है, तो इसमें हमारे यहाँ पर ऊपर की ओर घड़ी जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है जिसे हम प्रेशर गैस कहते हैं। इसमें इनलेट लगे होते हैं, एक आउटलेट होता है और एक इनलेट होता है, ठीक है। तो उन वो दोनों लगे होते हैं, प्लस ये मेटल का बना हुआ जार होता है, इसके ऊपर लीड भी लगी हुई रहती है। इसी के हेल्प से क्या करना होता है, हमें Anaerobiosis की कंडीशन को क्रिएट करना होता है। ये यहाँ पर क्या होता है, अंदर की ओर यहाँ पर हमें ये यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी से ये क्या होता है, कनेक्ट होता है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी जो होती है वो सप्लाई होती है, ठीक है। उसके बाद ये जो कंटेनर होता है इसी के अंदर हमारे कल्चर प्लेट को हमें रखना होता है, जिससे क्या हो, इसके अंदर Anaerobiosis कंडीशन क्रिएट हो, यानी कि ये क्या करेगा, ऑक्सीजन की एब्सेंस में ही ग्रोथ करेगा, ठीक है। ये आपकी यहाँ पर लगी होती है हमारी लीड, ठीक है। और इसके ऊपर की ओर लगा होता है यहाँ पर हमारा स्क्रू, ठीक है। उस स्क्रू की हेल्प से हमें क्या करना होता है, इसे अच्छे से टाइट करना होता है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या करेंगे हम, Anaerobic कंडीशन क्रिएट करेंगे। आगे देखते हैं हम नेक्स्ट हमारा गैस पैक सिस्टम, ठीक है। तो ये क्या कहता है, it is available commercially as a possible packet containing pellets of sodium borohydride, cobalt chloride, citric acid and sodium bicarbonate, ठीक है।
If is now widely used for preparing anaerobic jar. This chemical generate hydrogen and carbon dioxide when water is added. Hydrogen combined with oxygen in the presence of a catalyst. ठीक है, तो गैस पैक सिस्टम यानी कि एक ऐसा कंटेनर, यानी कि एक ऐसा चैम्बर होता है जिसके अंदर पैकेट होता है, एक पैकेट पाउच टाइप का होता है। ये जो पैकेट होता है वो कैसा होता है आपका, तो ये पैकेट जो है वो हमारा पाउच टाइप का पैकेट होता है। तो उस पाउच के अंदर पैलेट्स ऑफ सोडियम, ठीक है, उस पाउच के अंदर क्या प्रेजेंट हो गए, तो उसमें pellets of sodium borohydride, cobalt chloride, citric acid and sodium bicarbonate present होता है। ये जो पाउच होता है इसमें sodium borohydride, cobalt, citric acid, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। ये सब इसके अंदर होते हैं जो कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन को जो क्या करेंगे, जो कि हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन को जनरेट करते हैं। ठीक है, तो हाइड्रोजन और जो ऑक्सीजन होते हैं उन दोनों को जनरेट करते हैं जब हम इसे वाटर से ऐड करते हैं तो। ठीक है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से कंबाइन होता है, जो हमारा हाइड्रोजन होता है वो क्या करेगा, आगे चल के ऑक्सीजन से कंबाइंड हो जाएगा या ऐड हो जाएगा। ऑक्सीजन जो होती है, जिससे ऑक्सीजन क्या होती है हमारी, तो ऑक्सीजन जो होती है वो टोटली रिमूव हो जाती है। ठीक है, उसके अंदर, उसके बाद हम जो हमारी इन इनोक्यूलेटेड प्लेट होती है, ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे हम, हमारी जो इनोक्यूलेटेड प्लेट है उस इनोक्यूलेटेड प्लेट के अंदर हम इसको रख देते हैं। फिर उसके बाद हम लीड को टाइट कर देंगे और उसे अच्छे से क्लोज्ड कर देंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा next point, after the inoculated plate are placed inside an airtight jar, the packet gas pack gas pack with water and is kept inside and the lid is tightly closed. The gas pack, gas pack technique, ठीक है, is simple as compared of filling of gases by cylinder. ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं, तो हमारे जो गैसेस होती है, गैसेस जो हमारे एयर टाइट कंटेनर है, उस एयर टाइट कंटेनर को हम क्या करते हैं, तो उसको हम उसके अंदर हमारी जो कल्चर प्लेट होती है, हमारी जो इनोकुलेटिंग प्लेट होती है, उसे हमें प्लेस कर देना होता है। देन यही क्या होता है, आपका गैस पैक सिस्टम होता है, जिसके अंदर जो जो गैस होती है वो अंदर नहीं जा पाती और हमें जो उसको इतना टाइटली क्लोज करेंगे कि अंदर जो है वो गैस कैसे भी करके ना जा पाए। ठीक है, तो यही टेक्निक जो होती है हमारी गैस पैक सिस्टम कहलाता है। इसके अंदर क्या करते हैं हम, तो ये जो एक सिलेंड्रिकल सिस्टम होता है, ठीक है, ये एक सिलेंड्रिकल सिस्टम है, ठीक है, इसके अंदर हम गैसेस की फीलिंग करने का काम करते हैं। ठीक है, इतना क्लियर है। आगे ये हमारा एक क्या है, कंटेनर, एक मिनट, तो ये हमारा गैस पैक सिस्टम है। इस गैस पैक सिस्टम के अंदर क्या होता है, ये हमारा कंटेनर रखा हुआ है, ठीक है। इस कंटेनर के अंदर क्या प्रेजेंट है, तो इस कंटेनर में हमारे पेट्री प्लेट प्रेजेंट होती है। ये हमारे पेट्री प्लेट प्रेजेंट है, ठीक है, ये सभी पेट्री प्लेट प्रेजेंट है। अब इसके अंदर क्या कर रहे हैं हम, तो इसके अंदर से हम Anaerobiosis कंडीशन जो होता है वो क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। एनारोबिक इंडिकेटर इसमें मिथाइलिन ब्लू प्रेजेंट होता है। Then इसके अंदर पाउचेस प्रेजेंट होता है। वो जो पाउचेस होते हैं वो क्या कंटेन करते हैं, तो sodium bicarbonate, sodium, sodium borohydride, cobalt, ये सारी चीज़ें ये एनारोबिक जो सिस्टम होता है वो कंटेन करता है, ठीक है। इसके बाद इसके ऊपर रबर की गास्केट लगी हुई होती है, ठीक है। उस रबर की गास्केट की हेल्प से भी हमें क्या करना होता है, इसको रिमूव कर देना होता है। Then इसके ऊपर क्लैंप लगे होते हैं, पैलेडियम होता है, कैटालाइसिस, इस ये जो पूरा सिस्टम होता है ये हमारा गैस पैक सिस्टम कहलाता है, ठीक है। ये एनारोबिक बॉक्स है जिसके अंदर हमें ग्लव्स का क्या करना है, स्टरलाइजेशन करना है। हमारे जो ग्लव्स में बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं उसका Anaerobiosis कंडीशन जो क्रिएट करनी होती है तो उसके लिए हमें इस एनारोबिक बॉक्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। एक, एक मिनट, जो हमारा एनारोबिक चैम्बर होता है ना वो किस तरह से ग्रो करेगा वो हम देख लेते हैं। माफ़ी चाहते हैं कि हम एनारोबिक जो कंडीशन है वो उसको इसके अंदर हम ऐड नहीं कर पाए, ठीक है। आ, तो मैं आपको समझा देती हूँ कि एनारोबिक कंडीशन जो होती है उसको हमें किस तरह से ऐड करना होता है। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एनारोबिक चैम्बर, ठीक है। ये एनारोबिक चैम्बर होता है, इस कंडीशन में क्या करना होता है, तो एक एक एनारोबिक चैम्बर एक ऐसा चैम्बर होता है, क्या देख रहे हैं हम इसमें, एनारोबिक ग्लव्स ब्लॉक यानी कि एनारोबिक चैम्बर देख रहे हैं। ये एनारोबिक चैम्बर में क्या होता है, एनारोबिक चैम्बर एक ऐसा चैम्बर होता होता है, ए, होता है ए, ऐसा एनारोबिक इंक्यूबेशन सिस्टम होता है जो कि ऑक्सीजन फ्री इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है फॉर इंक्यूबेटिंग कल्चर मीडिया। एक ऑक्सीजन फ्री इन्वायरमेंट बैक्टीरिया को देता है जिससे कि एनारोबिक इंक्यूबेशन कहते हैं। इसके अंदर जब हम स्पेसिमेन रखते हैं तो इसके बाहर रबड़ ग्लव्स लगे होते हैं ताकि एयर टाइट हो जाए अच्छे से, बाहर की ऑक्सीजन अंदर ना जा पाए, ठीक है। उसके अंदर कैटालाइसेट होता है, जो कैटालाइसेट होता है वो डेसिकेंट होता है जो कि हाइड्रोजन गैसेस होती है, इसमें carbon dioxide gases and nitrogen <coughs> gases and other <coughs> indicators इसके अंदर होते हैं।
ठीक है, तो हमारा जो Anaerobic culture method थी वो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। हमने सिंपल कल्चर मेथड को भी देख लिया है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, ठीक है। और अगर इसमें कोई डाउट वगैरह है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, हम आपके डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देन अपने फ्रेंड्स, अपने क्लासमेट, अपने ग्रुप सर्कल में इसके इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, ठीक है। Thank you so much. फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।